बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope आप सब ठीक होंगे इंशाअल्लाह। तो आज का जो व्लॉग है ना, मैंने शाम से स्टार्ट कर दिया था और मैंने है ना आज बनाना है chicken tikka biryani, वो भी मुंबई स्टाइल में, ठीक है। तो इसके लिए है ना मैंने सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करना है। तो चिकन को मैरिनेट करने के लिए मैंने लिया था यहाँ पर पाँच टेबल स्पून भर के दही। अच्छा, ये दही का ना पानी पूरा निकला हुआ है, वैसा दही लेना है, यानी कि गाढ़ा दही लेना है। इसमें मैंने डाल दिया है तीन टेबल स्पून भर के टिक्का मसाला, ठीक है। ये रेडीमेड टिक्का मसाला है। अच्छा, मेरे जो टिक्का मसाला यूज़ किया है ना यहाँ पर, इसमें कलर नहीं होता है, ये विदाउट कलर होता है, ठीक है। और इसमें हम डाल देंगे टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, स्पाइसी वाला डाला है मैंने यहाँ पर। और यहाँ पर टू टीस्पून धनिया पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर डाल दिया है वन टीस्पून, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाल दिया है, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। और यहाँ पर मैंने नमक भी डाल दिया था, नमक आप अपनी टेस्ट के हिसाब से डालें। और तीन टेबल स्पून भर के हमने यहाँ पर लेमन जूस डालना है। अगर आपके पास रेडीमेड लेमन जूस है तो तीन टेबल स्पून डाल दें, वरना अगर आप फ्रेश लेमन ले रहे हैं तो दो लेमन भी काफ़ी होता है। दो नींबू का जूस इसमें डाल दें, ठीक है। इसमें मैंने कलर डाल दिया है, food colour. Food colour totally optional है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। सारे मसाले डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स किया। उसके बाद यहाँ मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से ये होता है ना कि जब हम चिकन पर मसाला लगाते हैं ना तो मसाला अच्छे से चिपक जाता है, ठीक है। तो चिकन को मैंने है ना अच्छे से धो कर रखा था। ये मेरा डेढ़ किलो चिकन है, तो डेढ़ किलो का ही हम आज बिरयानी बना के तैयार करेंगे। चिकन डाल के मसाला अच्छे से चिकन पर लगा देंगे और इसे मैरिनेट करके हम रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए, ठीक है। अच्छा, चिकन टिक्का का जो मसाला मैंने आपको बताया है वो मैंने है ना घर के मसाले से भी बनाया है और बाहर का रेडीमेड मसाला भी मैंने मिक्स किया है, इसीलिए मैंने घर के मसाले थोड़े कम डाले हैं। तो आप अगर घर के मसाले से बना रहे हैं तो मसालों की क्वांटिटी आपने थोड़ी सी बढ़ा देनी है, ठीक है ना। उसके बाद हम मैरिनेट करके उसे रख देंगे दो तीन घंटे के लिए। मैंने फ्रिज में रख दिया है, आप उसे बाहर भी रख सकते हैं। यहाँ मुझे अचानक मेरे बेटे का कॉल आता है और वो मुझे कहता है कि अम्मी मैं घर आ रहा हूँ, कॉलेज ख़त्म हो चुकी है। तो आज वो थोड़ा सा जल्दी आ रहा था, यानी कि वो छः बजे आता है तो वो आज पाँच बजे आ रहा था घर। तो उसने मुझे कहा कि आज मुझे घर आकर है ना खाना नहीं खाना है, मुझे आपने कुछ अच्छा सा स्नैक्स बना कर दे। तो बस मैंने उसके फ़ोन रखे और उसके बाद मैं सोच में लग गई कि मैं ऐसा क्या बनाऊँ जो फटाफट से बन जाए, क्योंकि वो आधे घंटे में तो पहुँच जाएगा घर। तो बस मैंने सोचा कि लाए आज ब्रेड पिज़्ज़ा बना के तैयार करते हैं। तो ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए है ना मैंने सबसे पहले बेकिंग ट्रे ली, उसमें मैंने ब्रेड को रख लिया। अच्छा, यहाँ पर है ना मैं ब्रेड को सेट कर ली हूँ मेरे हिसाब से। आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। ब्रेड पिज़्ज़ा को बहुत मज़े का बन के तैयार होता है। तो इसकी रेसिपी में मैंने क्या क्या इस्तेमाल किया है देख लेते हैं। तो ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और उस पर लगा दिया है पिज़्ज़ा सॉस।
और पिज़्ज़ा सॉस अच्छे से लगाने के बाद मैंने उस पर डाल दिया है ग्रेट किया हुआ चीज़, ग्रेटेड चीज़। ये प्रोसेस चीज़ है, अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो आप वो भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने ना क्यूब कट कर लिए थे प्याज के और शिमला मिर्च के, छोटे छोटे से क्यूब्स कट कर लिए थे, वो मैंने डाल दिए हैं, सारा फैला दिया है। अच्छा, यहाँ पर वेजिटेबल है ना, आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और भी अगर आपको इसमें कुछ डालना है तो वो भी डाल सकते हैं, जैसे कॉर्न वगैरह भी बहुत अच्छा लगता है तो आप वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास जब लास्ट टाइम मैंने चिकन बनाया था ना, तो वो चिकन मेरे पास रखा हुआ था, जो चिकन पिज़्ज़ा हमने बनाया था उसका चिकन मेरे पास बचा हुआ था ना, तो वही चिकन मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। तो सारा चिकन मैंने फैला दिया है, उस पर मैंने डाल दिया है ऑलिव्स। ऑलिव्स डालने के बाद यहाँ पर मैंने ना ओरेगैनो डाल दिया था। ओरेगैनो स्प्रिंकल करने के बाद ऊपर से मैंने खूब सारा चीज़ और डाल दिया है और उसे बेक कर लिया है। पाँच से सात मिनट से बेक कर लेंगे और पाँच से सात मिनट बाद देखिए ये पिज़्ज़ा बनके तैयार हो जाता है, Bread pizza. ये देखिए इसका नीचे का लुक देखिए कितना ज़बरदस्त आया है। आप इसे एयर फ्राई में भी बना सकते हैं और आप इसे तवे पे भी बना सकते हैं और आप इसे पनीर से भी बना सकते हैं। बहुत मज़े का ये Bread Pizza बनके तैयार होता है और झटपट सा बन जाता है। अगर आपके पास चिकन रेडी है तो चिकन से बना लें, वरना ये वेजिटेबल के साथ भी बहुत अच्छा सा बन जाता है। तो चले, मैंने अपने बच्चे को तो दे दिया था खाने के लिए, उसने Bread Pizza खा के बड़ा एंजॉय किया है। और मेरा जो दिल हो रहा था आज चाय बनाने का, तो मैंने आज ट्राई किया है वायरल चाय, जो आजकल आपको यूट्यूब पे बहुत नज़र आ रही होगी, कैरमल चाय, जिसका कैरमल बनाया जाता है और उसी से फिर चाय तैयार की जाती है। तो बहुत दिनों से मैं सोच रही थी कि मैंने भी ये चाय को ट्राई करना है, तो बस आज मैंने ना ये चाय ट्राई कर ली है। मैंने क्या किया, वन एंड हाफ टेबल स्पून यहाँ पर शक्कर डाल दी है और उसके बाद मैंने उसे कैरमल कर लिया है। जैसे ही शक्कर का कलर अच्छा सा डार्क हो गया, उसमें मैंने है ना आधा कप दूध और आधा कप पानी मिक्स करके रखा था, वो डाल दिया है। इसमें मैंने दो इलायची डाल दी है और यहाँ मैं डाल रही हूँ चाय पत्ती वन एंड हाफ टेबल स्पून। अच्छा, यहाँ पर अगर आप लौंग पसंद करते हैं तो यहाँ पर लौंग डाल सकते हैं। अगर आप अदरक की चाय पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर अदरक भी डाल सकते हैं। मुझे इलायची वाली चाय पसंद है तो यहाँ पर मैंने इलायची डाल दी है। सारी चीज़ें डाल के ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चाय का कलर तो बहुत अच्छा सा आ गया था। मैं है ना थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग चाय पीना पसंद करती हूँ। स्ट्रॉन्ग मतलब ये है कि चाय पत्ती ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन चाय पकी हुई होनी चाहिए। तो मैंने क्या किया है ना, चाय को अच्छा सा पका लिया, लेकिन यहाँ पर जो शक्कर मैंने इस्तेमाल करी थी, इतनी ही शक्कर में मैं डेली चाय बनाती हूँ, वो मुझे परफेक्ट लगती है। लेकिन जब मैंने कैरमल के साथ ये चाय बनाई ना, तो मुझे चाय फीकी लग रही थी। ये मीठी चाय मतलब जो टेस्ट मुझे चाहिए था ना, वो टेस्ट मुझे ये चाय में नज़र नहीं आया है। तो लोग तो बहुत कह रहे थे कैरमल वाली चाय है, बहुत मज़े की बनती है, ये है वो है, लेकिन मुझे ये चाय बिल्कुल पसंद नहीं आई है। ये ऑनेस्ट रिव्यू है, मुझे बिल्कुल चाय पसंद नहीं आई है। लेकिन चाय बन गई थी इसीलिए मैंने चाय पी ली है। वैसे इतनी भी बुरी नहीं थी, ठीक ठाक थी, लेकिन मुझे पसंद नहीं आई है, तो बस ये चाय मैंने पी ली है। वैसे चाय का कलर बहुत अच्छा आया था।
ठीक है, तो चाय मैंने पी ली थी, उसके बाद मैंने एक पैन रख दिया गैस पर और अब मैं चिकन को फ्राई कर लूँगी। जो चिकन टिक्का हमने बना कर रखा था, ये दो घंटे मैंने मैरिनेट करके रख लिया था इसे। उसके बाद मैंने है ना इसे फ्राई कर लिया है। शैलो फ्राई करना है हमने इसे। और ये पैन में मैंने सारा चिकन डाल दिया है, जितना इसमें आ सकता है उतना डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसे पलट लिया और मैंने ना इसे पीछे वाले गैस पर रख दिया था फ्राई करने के लिए। इस वाले गैस पर हम मसाला तैयार करेंगे बिरयानी का। तो चिकन टिक्का बिरयानी का मसाला तैयार करने के लिए है ना एक हंडी लेंगे, उसमें मैंने है ना टू टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। आप देखेंगे यहाँ पर ऑयल का इस्तेमाल मैंने बहुत कम किया है। मैं आगे आपको बताऊंगी कि मैंने और ऑयल कैसे डालना है इसमें। जैसे ही ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया उसमें मैंने डाल दिया है टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और जब हमने है ना चिकन को मसाला लगाया था ना, तब भी हमने अदरक लहसुन का पेस्ट वहाँ पर इस्तेमाल किया था। वन एंड हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने वहाँ पर डाला था और यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। पाँच टमाटर को मैंने कट करके रखे थे वो भी डाल दिया है और दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे और उसको पकने के लिए हम छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हमारा चिकन का एक बैच तैयार हो गया था, उसे मैंने निकाल लिया है और दूसरा बैच मैंने पैन में फिर से डाल दिया है। तो जब तक वो बैच तैयार होगा तब तक हमारा मसाला तैयार हो जाएगा। तो यहाँ देखिए टमाटर और अदरक लहसुन को मिक्स करके अच्छे से पका लिया। टमाटर जैसे अच्छे से सॉफ्ट हो गया उसमें मैंने डाल दिया है दो मुट्ठी भर के तली हुई प्याज। अगर आपके पास तली हुई प्याज नहीं है तो प्याज को आपने पहले ब्राउन कर लेना है, उसके बाद अदरक लहसुन डालना है और फिर टमाटर डालना है। ठीक है, इस तरह से मसाला आपका तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने तली हुई प्याज डाल के मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा चिकन भी फ्राई हो चुका था। तो जो ऑयल हमारा पैन में बचा था मसाले के साथ में वो भी हम इसमें डाल देंगे। सारा ऑयल और मसाला इसमें डाल देंगे। उसके बाद इसे मिक्स करेंगे और इसमें हम डाल देंगे कुछ सूखे मसाले, पाउडर मसाले। इसमें मैंने डाल दिया था वन टीस्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर और टू टीस्पून इसमें मैंने डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने है ना स्पाइसी वाला लाल मिर्च भी पाउडर इस्तेमाल किया है। और यहाँ पर है ना मैंने वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाल दिया था, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया था। सारे मसाले डाल के इसे अच्छे से भून लिया था। भूनने के बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है वन फिफ्टी ग्राम दही। दही डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और जो चिकन हमने फ्राई करके रखा था सारा चिकन इसमें डाल देंगे। अच्छा, मैंने ना आलूओं को भी फ्राई करके रख लिए थे। आलू में मैंने थोड़ा सा येलो कलर मिक्स करा था ना, तो येलो कलर की वजह से ना आलू का कलर बहुत अच्छा आया था। तो बस मसाले में चिकन को डाल के आलू को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक मुट्ठी हरा धनिया और पुदीना। हरा धनिया और पुदीना डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हरा धनिया और पुदीना आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना है, आपने इसमें ज़रूर डालना है। ठीक है, तो हरा धनिया पुदीना डालने के बाद में है ना मैंने मसाले में नमक चेक कर लिया था, तो नमक मुझे थोड़ा सा कम लगा तो यहाँ मैंने नमक डाल दिया है। और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और यहाँ पर मैंने दो टेबल स्पून लेमन जूस डाल दिया है। लेमन जूस डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने ना दूसरी तरफ कोयले को जलने के लिए रख दिया था।
कोयला जैसे ही अच्छे से जल जाएगा फिर हम दे देंगे कोयले का धुआँ। दूसरी तरफ है ना मैंने बिरयानी के चावलों को बॉईल करने के लिए पानी भी रख दिया है और बिरयानी का चावल भी हमारा बॉईल हो जाएगा। तो कवर करेंगे इसे पाँच मिनट के लिए, कोयले का धुआं दे देंगे। पाँच मिनट बाद है ना जैसे ही कोयले का धुआं कंप्लीट हो चुका था तो मैंने उसे साइड में रख दिया। तब तक हमारे चावल भी बॉईल हो चुके थे, चावल का भी पानी निकाल लिया था और जिस हंडी में मैंने चावल बॉईल किए उसी हंडी में मैं बिरयानी बनाऊंगी। तो नीचे मैंने थोड़े से चावल बिछा लिए हैं क्योंकि चिकन टिक्का का जो मसाला होता है ना वो थोड़ा ड्राई सा होता है तो मसाला नीचे से जल जाएगा, इसीलिए मैंने पहले चावल बिछाया। उसके बाद सारा मसाला मैंने चिकन का इसमें डाल दिया और थोड़ा सा मैंने तली हुई प्याज ऊपर से डाल दी और जो चावल को बॉईल करके रखा था सारा चावल हम ऊपर से डाल देंगे। अच्छा, यहाँ पर क्या हुआ ना, चावल मैंने डाल दिया और फ़ौरन से ही मेरी अम्मी का मुझे कॉल आया क्योंकि ये बिरयानी मैं उन लोगों के लिए ही बना रही थी कि मेरी अम्मी आने वाले थे, लेकिन है ना उनका फ़ोन आता है कि वो अचानक से है ना नहीं आ रहे हैं। तो फिर मैंने आगे क्या किया ना मैं आपको बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पर है ना फूड कलर डाल दिया, येलो फूड कलर डाला है, थोड़ा सा ज़ाफ़रान मिक्स कर दिया था इसमें और इसमें मैंने थोड़ा सा ऊपर से घी डाल दिया और बरिस्ता डाल के इसे दस मिनट के लिए कवर करके मैंने दम दे दिया। तो दस मिनट बाद देखिए ये हमारी ना बिरयानी में अच्छा सा दम आ चुका था। तो मैंने इसका दम हटा लिया है। उसके बाद हम बिरयानी देखेंगे कि कितनी ज़बरदस्ती बन के ये तैयार हुई थी। तो जैसे ही मुझे कॉल आया था अम्मी का कि अम्मी लोग नहीं आ रहे हैं, कुछ इमरजेंसी हो गई थी, तो इतनी सारी जो बिरयानी मैंने बनाई थी तो मैंने क्या किया कि डब्बे में मैंने बिरयानी भरी और उसके बाद मैं ही मेरी अम्मी के घर पहुंच गई थी, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर अम्मी के घर कुछ इमरजेंसी हुई है तो हमारा जाना तो बनता ही है। तो मैंने सोचा ये बिरयानी बन चुकी है तो लाए बिरयानी डब्बे में भरती हूँ और मम्मी के इधर लेके पहुँच जाती हूँ। तो बस ये बिरयानी को मैंने डब्बों में भर दिया। लेकिन सबसे पहले मुझे याद आया कि मैंने बिरयानी तो आपको प्लेट में निकाल के बताई नहीं, तो फटाफट से मैंने है ना बिरयानी को प्लेट में निकाली ताकि मैं आपको बताऊं कि बिरयानी का फाइनल लुक देखिए कितना ज़बरदस्त है। वैसे बिरयानी आपको देख के लग रही होगी ना बहुत ज़बरदस्त सी बन के तैयार हुई है, बहुत मज़े की, बहुत डिलीशियस और बहुत टेस्टी बन के तैयार हुई थी। इतनी फ्लेवरफुल थी, बहुत मज़े की लग रही थी। ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत मज़े की ये बिरयानी लगती है। अगर आपके घर में दावत है ना तो इस बिरयानी को आपने ज़रूर ट्राई करना है, क्योंकि ये बिरयानी खाने में भी बहुत अच्छी लगती है और जब ये बनती है ना तो घर में इतनी अच्छी खुशबू आती है, ज़बरदस्ती खुशबू आती है। तो आप ये देख रहे हैं ना इसका फाइनल लुक कितना ज़बरदस्त नज़र आ रहा होगा आपको। तो बस ये बिरयानी मैंने बनाई, डब्बे में बिरयानी भर ली और उसके फ़ौरन बाद मैंने आपको बता दिया था और उसके फ़ौरन बाद ही मैं अपनी अम्मी के घर चली गई थी। अच्छा, जब मैंने बिरयानी का चावल बॉईल किया था ना तो मैंने आपको नहीं बताया था, क्योंकि मैंने अपने चैनल पर है ना बहुत बार बिरयानी बनाई हुई है। तो बिरयानी का चावल कैसे बॉईल करते हैं ना इसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ में बहुत मरतबा शेयर की हुई है। अगर आपको नहीं पता ना बिरयानी का चावल कैसे बॉईल करते हैं तो मैं अपनी दूसरी बिरयानी की रेसिपी का लिस्ट जो है ना एंड में लगा दूंगी और ऊपर आई बटन पर भी दे दूंगी, आप ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। तो बस ये देखिए chicken tikka biryani Mumbai style आपके सामने रेडी है। बहुत मज़े की, बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार हुई थी। अगर आपको आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना बहुत ख्याल रखें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।